नमो नारायण मित्रों, हम बात करने वाले हैं एन नाम वाले जातक का। दस, तेरह से लेकर के सोलह सितंबर 2022 तक का समय कैसा रहने वाला है। इस समय चंद्रमा धनु राशि और मकर राशि में गोचर करेंगे। सूर्य कर्क राशि से बाहर निकलकर सिंह राशि में प्रवेश कर जाएँगे। मंगल वृष राशि में रहेंगे। बुध पहले सिंह राशि में थे, लेकिन बाद में कन्या राशि में प्रवेश कर जाएँगे। गुरु यानी कि बृहस्पति मीन राशि में गोचर करेंगे। शुक्र मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में आ जाएँगे। शनिदेव मकर राशि में रहेंगे, राहु मेष में रहेंगे और केतु तुला राशि में गोचर करेंगे। मेरे प्रिय दर्शक, यह था ग्रह गोचर का कुछ स्थिति। अब आइए हम ग्रह गोचर का मूल्यांकन करते हुए बात कर लेते हैं आपका भविष्य क्या कह रहा है। सबसे पहले मेरे प्रिय दोस्तों, हमें आप लोगों से विनम्र निवेदन है, अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और हमें सब्सक्राइब अवश्य करें। दोस्तों, आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें अगले वीडियो बनाने में काफ़ी उत्साह प्रदान करता है। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अपने दार्शनिकताओं तथा विचारों को किसी के साथ बांट लेने का मौका देखें। आपकी मुलाकात एक बेहतरीन व्यक्ति से हो सकती है। इससे एक खूबसूरत दोस्ती या अच्छी साझेदारी भी जन्म ले सकती है। थोड़े से ध्यान से देने, देखने से आप अपने आसपास से बहुत सारी चीज़ें सीख पाएँगे और यह ज्ञान आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। आप किसी ऐसे व्यक्ति से भी मिल पाएँगे जिसके विचार आपसे मिलते हो। आप उठकर कुछ कर दिखाने के जोश से भरे हुए हैं, लेकिन आप जैसे ही शुरुआत करेंगे आपका मूड अपने करीबी लोगों के खराब व्यवहार से खराब हो जाएगा। फिर भी सामाजिक मुद्दों के कारण अपनी सेहत को प्रभावित ना होने दें। आपको आने वाले दिनों में काफ़ी तनाव का सामना भी करना है, इसीलिए किसी भी स्थिति के लिए तैयार रहें और खुश रहें। अब हम बात कर लेते हैं आपका लव लाइफ और पारिवारिक संबंध कैसा रहेगा। आप बिल्कुल नए और ताजगी भरे रोमांटिक माहौल का आनंद लेंगे। आपके करीबी संबंधियों से मिलने वाला प्यार आज दिन की खासियत रहेगा। आप खास तौर पर मस्ती महसूस करेंगे। इस खूबसूरत समय को अपने पार्टनर के साथ बिताएँ और कुछ खूबसूरत यादें बनने दें। आज आप अपने पार्टनर के लिए कुछ खास कर सकते हैं और उसकी खूब प्रशंसा होगी। अकेले आदमी आज किसी खास से मिल सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं आपका धन का लाभ होगा या धन की हानि होगी, आपका करियर कैसा रहेगा। आप बहुत ही आराम से संवाद स्थापित कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग इसमें अड़चन डाल सकते हैं और उनके हस्तक्षेप की वजह से एक बहुत ही नाटकीय दृश्य आपके कार्यस्थल में पैदा हो सकता है। आपका दृष्टिकोण संगठन के लाभ के खिलाफ माना जाएगा, इसलिए बेहतर है कि एक कदम पीछे रखें ताकि इसका असर दूसरों पर हो। इस बीच में अपने व्यक्तिगत विकास पर ध्यान दें। आप अपने कार्य क्षेत्र में काफ़ी मुखर और प्रेरक रहेंगे। आपको ऐसे कार्य क्षेत्र में कार्य करने के अवसर मिलेंगे जहां साझेदारी से कारोबार होता हो और एक दूसरे की सहायता करना प्रमुखता हो। आप प्रमुख परियोजनाओं को पूरा करने के लिए दूसरों को संगठित करने के लिए प्रेरित करते हैं।
जिससे कि आपकी भूमिका के लिए प्रशंसा और सम्मान आपको मिलने की संभावना है और आपके धन का स्वास्थ्य भी स्वस्थ रहने की संभावना है। मेरे प्रिय दर्शक, हम मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान, धन्यवाद।